हेलो किसांसाथियो, BETRL info यूट्यूब चैनल पे सभी किसांसाथियों का हार्दिक स्वागित करते हैं दोस्तों आज हम वेटरिनरी की टॉप 20, टॉप 20 मेडिशन लेकर आए हैं जानए की टॉप 20, 20 ऐसी दवा लेकर आए हैं जिनका उपजोग सबसे ज़्यादा जो है हमारे वेटरिनरी डॉक्टर हैं वो करते हैं जानी कि पशु रोगों में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने वाली टॉप टवंटी दुवाईयों के बारे में 20 दुवाईयों के बारे में कुस ऐसी सौट जनकरी लेकर रहा हैं जिसे जानकर आपको बहुत ही बड़िया नौलिज मिलेगी आज हम कुस ऐसी टॉप टॉप टॉटी जो है दुवाईयों के बारे में आपको जानकरी देंगे मेडिशन के बारे में जिनका उपजोग वेटरिनरी में पशु लाइन में डैरी फार्में सबसे ज़्यादा किया जात जिससे आपके डैरी फार्म में बहुत ही आपको हल्प मिलेगी तो चलिए वीडियो सुड़ू करते हैं ऐसी कौन सी बीस वो दबा है जिनका वेटरिनरी लैन में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होता है डैरी फार्म में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होता है नमबर वन पैना के टेबलेट जिप पैना के और टेबलेट डिवार्मिंग होती है पेट के कीड़े मारने की दबा होती है जानि कि जदि आपके पशू के पेट के कीड़े हैं तो पैना के और का बहुत ही सांधर रजल्ट देखने को मिलता है जिसमें फलवेंडा जोल साल्ट पाया जाता है मिनरल भी होते हैं मिनरल की डैफिजेंसी है. तो ये ओस्टोबेट कैलसियम का बहुत ही सांधर रिजल्ट देखने को मिलता है. नंबर 3 बिमराल बिमराल दोस्तों एक मल्टी लिकृड मल्टी विटामन होता है. जिसमें विटामन A, विटामन D3, विटामन E रो बायोटें जि इस मैडिसन को दोस्तों बिर्वेक कमपनी बनाती है नमबर चार वेट मेट इंजेक्शन ज़दी आप एक डैरी फार्मर हो तो वेट मेट इंजेक्शन के बारे में जरूर जानती होंगे जो 2 ml में दोस्तों इंजेक्शन आता है ज़दी आपके पशु को आपका पशु हीट में नहीं आ रहा है जे इंजेक्शन क्या करता है लगाने के बाद आपके पशु की ओबरी का जो मुह है वो खोल देता है जानिकि बच्चेदानी का मुह खोल जाता है इसको रिटेंसन आप पलासंटा की प्रॉबलम में भी जूज किया जाता है ज़दी आपके पशु का जेर नहीं गिर रहा है तो इसको लगा कर मुह खोल जाता है बच्चेदानी का डोक्टर है वो जेर निकाल देते हैं इसके लिए स्पैसल आईज अगर आप वीडियो देखना चाते हो वेटमेट के लिए तो वेटमेट के लिए वीडियो हमारे चैनल पे बना हुआ है आप डेटेल से पूरी जानकरी देख सकते हो नमबर पांच रिसेप्टल इंजेक्शन ये वेटमरी में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने वाला हमरे वेटमरी डॉक्टर इसको ज्यूज करते हैं रिसेप्टल इंजेक्शन रिसेप्टल इंजेक्शन एक हार्मोन होता है ब्रूसलीन हार्मोन होता है यो क्या क्यारता है कि आपके पशु का हरमोन इल्वेलस होने के कारण आपका पशु रपीट करता है to उस समय से हम के वेटिरनरी डॉक्टर है वो इसको इसको इस्तमाल में लेते हैं नमबर शे आक्सी टेटरा सैकलीन ये तो दोस्तों सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने बाला पैंटिलिंग ग्रूप का एंटिवाटिक है जिसको हम आक्सी के नाम पे जानते हैं डैरी फार्मर वेटरिनरी डॉक्टर इसको आक्सी इंजेक्शन के नाम से जानते हैं इसका इसमे इसको आप आपके पशुको बुखार है टेंपरेचर है जहीं से उसका गाव हो गया है किसी परकार का वाइरल इंफेक्शन है तो उसमें आक्सी टाइटरा सैकलीन का बहुत ही बड़िया रिजल्ट देखने को मिलता है नमबर साथ दोस्तों फोटी वीर इंजेक्शन फोट पी केर सप्रे यह एक सप्रे होता है जिसको नैचरल रेमेडी कंपनी बनाती है ज़िए आपके पशुक कहीं भी चोट लगया है गाव है तो उस पे लगाते हो तो आपके पशुको बहुत ही जल्द जखंपे अराम मिलता है नमबर नाइन ट्राइवी वेट इंजेक्शन ट इनक वाला मिन बोलते हैं वो होता है जदि आपके पुसको बी गृफ की डेफिसेंसी है तो आप जे ट्राइवी वेट इंजेक्शन लगा सकते हो इसको बुखार में यह सट्रेस के कारण अन्य रोग में स्पोर्ट थेरपी के रोग रूप पे भी हमारे डोक्टर हैं वो इ हाई टेक टैबलेट हाई टेक टैबलेट दोस्तों यह विरवेक कंपनी की डिवार्मिंग है जदि आपके पशु को जो है उसके पेट के कीड़े हैं जैसे आपके पशु के पेट के कीड़े हैं तो उसमें इंटरल पैरासाइट और पैरासाइट और पैट के कीड़े मारने का ये बहुत ही बड़िया काम करती है नमबर ग्यारा इंटासिफ टैजो इंजेक्शन इंटासिफ टैजो इंजेक्शन मस्टाइटिस में सबसे ज्यादा मस्टाइटिस में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने वाला इंजेक्शन है यह क्या हाई एंटी वाइटि को होता है ज़िए आपके पुश्चों को मस्टाइटिस है जहां अन्ने परकार के जैतने भी वाइरल फिया जो है केसे सो होते है उनमें यह वेटरिनरी डॉक्टर इंटासिफ्ट है जो इंजेक्शन का इस्तमाल करते हैं जिसको इंटास कंपनी बनाती है वाइटो मैच वाइटो मैच इन दोस्तों यह टरनेटा कंपनी का मल्टी विटामन होता है खास तोर पे आप इसको अडर की ग्रोथ के लिए और ब्याने से पहले ब्याने के बाद आप अपने पशु को दे सकते हो मनस्टाइटस में भी इसका बहुत सांदा रसल्ट देखने को मिलता है नबर तेरा एगरिमिन फोट पाउडर यह एक पाउडर होता है जदि आपके पशु को मिनरल बिटामन की डेफिसेंसी है रपीट कर रहा है तो इसमें यह बहुत ही बड़िया काम करता है नबर चौदा दोस्तों सी मेक इंजेक्शन यह दोस्तों एक बिटामन सी का इंजेक्शन होता है जिसमें असकॉर्बिक एसिड होता है हमारे वेटरनरी डॉक्टर हैं वो इसको इस्तमाल में लेते हैं अगला दोस्तो है बेला मिल इंजेक्शन ये बेला मिल इंजेक्शन दोस्तो बी ग्रूप का इंजेक्शन होता है और इसमें लिवर एस्टरेट पाया जाता है ज़िए आपके पशु को टेंपरेचर है बुखार है और फीड हो गया तो उसाथ में जे स्पोर्ट थरपी की अगला दोस्तो है डूरा प्रोजन इंजेक्शन दोस्तो ये ठंडा टीका है दर जी आपका पशु को आपका पशु कंसीव कर जाए तो उसको प्रलैप्स की बगारा से जो उसको अबोर्सन होने से बचाने की लिए हमारे वेटरिनरी डुक्टर है वो डूरा प्रोजन दॉक्टर हैं वह बहुत ही ज़्यादा करते हैं जिदि आपका पुशु किसी वी वारल in infaction वारल इंफेक्षिन परकार की जो है समस्या का सामना करना पट रहा है आपके पुशु का पुशु बुखार है और फीड है आपके पुशु कहीं से गौ हो गया है मस्टाइटिस है तो उसमें ये इंजेक्शन का बहुत ही सांदर रिजल्ट देखने को मिलता है तो आई होप आपको ये सबी मेडिशन के बारे में सौर्ट में जानकारी मिली होगी जड़ी आपका कोई कोच्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूप हो सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद